Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामलों का आंकड़ा पहुंचा एक सौ निन्यानवे पर। सोनीपत में शुक्रवार को बीपीएस मेडिकल कॉलेज की एक नर्स मिली कोरोना पॉजिटिव। कोरोना के 19 नए पॉजिटिव मामले। जिला उपायुक्त श्यामलाल पुनिया ने कहा कि सोनीपत जिले में कोविड 19 कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामलों की कुल संख्या एक सौ निन्यानवे हो गई है। शुक्रवार को कोरोना वायरस के 19 नए पॉजिटिव मामले मिले हैं। शहरी क्षेत्र में मिले नए पॉजिटिव केस। इनमें पटेल नगर का एक बत्तीस वर्षीय युवक शामिल है, जिनकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। यह युवक दिल्ली सरकार का कर्मचारी है। इनके साथ ही तारानगर में एक 19 वर्षीय युवक भी कोरोना संक्रमित मिला है। यह युवक व्यवसायी के रूप में कार्य करता है। मयूर विहार में दो व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव मिले हैं, जिनमें एक चौवन वर्षीय महिला तथा एक चौंतीस वर्षीय युवक शामिल है। संक्रमित पाई गई महिला गृहिणी है तथा युवक लेबोरेटरी में कार्यरत है। यह दोनों एक ही परिवार के हैं, जिनका संबंध मां और पुत्र का है, जो कि 25 मई को जोधपुर से आए थे। शिव कॉलोनी में एक 45 वर्षीय युवक कोरोना पॉजिटिव मिला है। मॉडल टाउन में भी एक व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाया गया है। छोटूराम चौक निवासी एक सत्तावन वर्षीय बुजुर्ग भी कोरोना संक्रमित मिला है, जो कि हरियाणा पुलिस का कर्मचारी है। इनके अलावा सारंग रोड स्थित भीमनगर निवासी चौंतीस वर्षीय एक युवक भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। साथ ही अशोक विहार में भी एक चौंतीस वर्षीय युवक कोरोना संक्रमित मिला है, जो कि दिल्ली पुलिस के कर्मचारी हैं। ग्रामीण क्षेत्र में पाए गए नए मामले। ग्रामीण क्षेत्र के अंतर्गत कुंडली का एक सत्ताईस वर्षीय युवक कोरोना संक्रमित मिला है। यह युवक नाथुपुर औद्योगिक क्षेत्र स्थित एआरबी बैरिंग कंपनी में कार्यरत है। जाखोली गांव में भी 28 वर्षीय युवक की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। जाखोली का यह युवक भी नाथुपुर स्थित एआरबी बैरिंग कंपनी का कर्मचारी है। नाथुपुर गांव में भी सैंतीस वर्षीय युवक कोरोना पॉजिटिव मिला है। सबोली गांव में एक पैंसठ वर्षीय वृद्ध कोरोना संक्रमित पाए गई हैं। राई में एक अड़तीस वर्षीय युवक कोरोना संक्रमित से पीड़ित मिला है। बिदलान गांव में एक बयालीस वर्षीय व्यक्ति की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। गढ़ी उजाले खां में एक उनतालीस वर्षीय युवक तथा खेड़ी गुजर की एक पैंसठ वर्षीय वृद्ध महिला भी कोरोना संक्रमित मिली है। साथ ही बीपीएस मेडिकल कॉलेज खानपुर कला की एक बत्तीस वर्षीय स्टाफ नर्स की रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई है। डीसी पुनिया के आदेश, दिल्ली बॉर्डर से अनुमति प्राप्त निजी वाहनों को ही बॉर्डर क्रॉस करने दें। सोनीपत डीसी श्यामलाल पुनिया ने सख्त निर्देश दिए हैं कि सोनीपत जिला के बॉर्डरों से केवल अनुमति प्राप्त निजी वाहनों को ही क्रॉस करने की अनुमति है। बिना अनुमति के किसी भी वाहन चालक को बॉर्डर से आवाजाही नहीं करने दी जाएगी। उन्होंने कहा कि बॉर्डर पर सख्ती से वाहनों की जांच की जाए। साथ ही उपायुक्त ने कुंडली बॉर्डर का भी निरीक्षण किया। दिल्ली की सीमा से लगते कुंडली बॉर्डर पर उपायुक्त ने विशेष रूप से वाहनों की आवाजाही तथा अनुमति पास की जांच करवाई। उन्होंने कहा कि बिना अधिकृत पास के किसी भी बॉर्डर से न गुजरने दिया जाए। दिल्ली आने जाने वाले लोगों की करवाएं जांच, डीसी पुनिया ने दिए आदेश।